नमस्कार सिटी पोस्ट लाइब में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ वशीर बिहार में नीती आयोग की रिपोर्ट पर लगातार सियासत जारी है भीपक्ष लगातार इस रिपोर्ट को आधार बना कर बिहार सरकार को घेरने में जुटा है बिहार विधान सवा में नेतापरतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्वीट करके मुखमंत्री नितिश कुमार पर बरा हमला किया है तेजस्वी यादव के इस सियासी वार पर जंतादल यूनाइटेट ने भी बलटबार किया है पर्देश जदियू के उपाद्यक्ष सहविधान पार्षत संजय सिने शनिवार को कहा कि नेता पर्थिपक्ष को यह जानना चाहिए कि किसी द्रिष्टिहीन को ही बिहार का विकास नहीं दिख सकता है बिहार में हुए विकास को महसूस किया जा सकता है वही संजय सिंग ने भी तेजस्वी आदब को जवाब दिया है संजय सिंग ने कहा है कि नेता परतिपक्ष तेजस्वी आदब को मालुम होना चाहिए कि नितीश कुमार समस्याओं को दूर करने वाले लोगों में गिने जाते हैं निती आयोग और तमाम संस्ताय क्या कहती हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है बिहार की जनता नितीश कुमार के विकास पर विश्वास करती है जो अहम बात है संजै सिंह ने कहा कि विगत 16 वर्सों से लालू परशाद और तेजस्वी यादव लगातार हाथ पैर मार रहे हैं लेकिन बिहार की जनता आखिर उन्हें क्यों ना कार दे रही है वजह साफ है कि लोग बिहार की कानून विवस्था वो आस्मिता पर सोचते हैं उन्हें पता है कि नितीश कुमार ही कानून विवस्था को दुरुस्त रख सकते हैं तो लगातार जो है तेजस्वी यादव ट्वीट करके मुखमंत्री नितीश कुमार पर निती आयोग की रिपोर्ट को ले करके हमला करते हैं तो लगातार जो है कि निती आयोग की रिपोर्ट को हम नहीं मानते हैं निती आयोग की रिपोर्ट क्या कहती है उससे हमको कोई फर्क नहीं परता है लगातार जो है बिहार की जनता मुखमंत्री नितीश कुमार पर भरोसाब बनाय रखी है इसका जीता जागता उदाहरन है कि बिहार में चौमुखा विकास हो रहा है तो लगातार जो है पक्स बिपक्स में निती आयोग की रिपोर्ट पर वार पलटबार हो रहा है कल से विधान सभा का सित कालिन सत्र भी शुरू हो रहा है जिसमें तेजसिव यादब पूरी तयारी के साथ मुखमंदरी इधिश्कमार को घेरने वाले लेकिन सरकार सदन में इसका जवाब देने के लिए तयार बन रहे हमारे साथ आपको उन तमाम ऐसे खबरों से लगातार अपडेट रखेंगे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सकाइब नहीं किया है तो जल जब सब्सकाइब पहले नमस्कार